दोस्तों, क्या आपको पता है अगर कोई मच्छर HIV पॉजिटिव व्यक्ति को काटता है और उसके बाद किसी नॉर्मल इंसान को काटता है तो क्या वह व्यक्ति HIV पॉजिटिव हो जाता है? तो जी बिल्कुल नहीं होता है। क्यों? क्योंकि अगर कोई मच्छर HIV पॉजिटिव होने वाले व्यक्ति को काट कर किसी नॉर्मल इंसान को काटता है तो HIV नॉर्मल इंसान में ट्रांसमिट ही नहीं होता है। क्योंकि मच्छर जब काटता है तो वे अपने शरीर में, शरीर के खून को मनुष्यों में ट्रांसमिट नहीं करता है, बल्कि वे केवल लार को ही मनुष्यों में इंजेक्ट करता है। और मच्छर खुद कभी HIV से संक्रमित नहीं होता, क्योंकि HIV का वायरस मच्छरों के पेट में ज़्यादा देर तक ज़िंदा नहीं रह पाता है। क्यों? क्योंकि उसके शरीर में टी सेल्स नहीं होते हैं, इसलिए वायरस को बढ़ने का चांस नहीं मिलता और वायरस मच्छर के पेट में खून के साथ ही पच जाते हैं, जिससे अगर मच्छर किसी संक्रमित इंसान को काटता है और उसके बाद किसी नॉर्मल इंसान को काटता है तो संक्रमण एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलता है मच्छरों के द्वारा। तो इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि नया वीडियो अपलोड हो तो सीधा नोटिफिकेशन आपके पास चला जाए।